खाने को स्वादिष्ट बनाने के लिए हम हर तरह की कोशिश करते हैं, लेकिन छोटी छोटी गलतियों के कारण कई बार हमारी मेहनत पर पानी फिर जाता है। आइए इस वीडियो में जानते हैं कुछ आसान व कारगर टिप्स जिनकी मदद से आप किचन व कुकिंग से जुड़ी कई परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं, साथ ही खाने को बहुत ही स्वादिष्ट बना सकते हैं। आलू को अंकुरित होने से बचाना हो तो उनके बीच में एक सेब रख दें। पूरियों में अगर कुरकुरापन चाहते हैं तो आटा गूंथने से पहले उसमें एक एक चम्मच सूजी और चावल का आटा मिला दें। यदि फ्रिज में बदबू आ रही है तो इसे दूर करने के लिए एक नींबू को दो भागों में काट कर फ्रिज की अलग अलग ट्रे में रख दें, बदबू गायब हो जाएगी। हरी मिर्च को लंबे समय तक फ्रेश रखने के लिए मिर्ची के डंठल को तोड़कर फ्रिज में रख दें। इससे हरी मिर्च लंबे समय तक फ्रेश व ताज़ी रहती है। काले चनों को स्वादिष्ट व जल्द पकाने के लिए उबालते समय कुकर में एक चुटकी खाने का सोडा डाल दें। चने जल्दी पक जाएँगे और स्वादिष्ट भी लगेंगे। उड़द दाल के बड़े बनाते समय उसमें थोड़ी सी सूजी मिला दें। ऐसा करने से बड़े ज़्यादा कुरकुरेदार और स्वादिष्ट बनेंगे। एक गिलास गर्म पानी में मुरझाया हुआ हरा धनिया डंठल की तरफ से रखने पर एक घंटे में हरा धनिया ताज़ा हो जाता है। दही को जमाते समय दूध में साबुत हरी मिर्च डाल देने पर दही अच्छी जमती है। टमाटर सूप को गाढ़ा व स्वादिष्ट बनाने के लिए उसमें थोड़ा ब्रेड का चूरा डालकर मिक्सी में चलाएं। फ्रीजर में तुरंत बर्फ़ जमानी हो तो पानी को हल्का गर्म करके जमाने के लिए रखें। इस तरीके से बर्फ़ जल्दी जम जाएगी। मैदा में थोड़ा दही और गर्म घी डालकर गूँथे तो खुरमे, कचौरी और मठरी बहुत ही खस्ता बनते हैं। नींबू के अचार में कटा हुआ छुहारा, अदरक व किशमिश डालें। नींबू का अचार अधिक स्वादिष्ट और पाचक बनेगा। जिस दूध से पनीर बनाना हो उसकी मलाई न निकालें, इससे पनीर नरम बनेगा। रोटी बनाने के बाद तवे को नींबू के छिलके से रगड़कर साफ करने से तवा अच्छी तरह साफ हो जाता है। दूध से मलाई निकालने के लिए इसे पहले अच्छे से उबालने के बाद ठंडा होने के लिए रख दें और फिर इसे पाँच घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। ऐसा करने से दूध में अधिक मात्रा में मोटी मलाई जमकर तैयार हो जाएगी। पनीर की सब्जी बनाते समय पनीर से अधिक मात्रा में टमाटर को मिक्सी में पीस कर डालें तथा एक चम्मच टोमेटो सॉस व मलाई फेंट कर डालें। पनीर बहुत स्वादिष्ट बनेगा। लहसुन को आसानी से छीलने के लिए लहसुन की कलियों को थोड़ी देर के लिए गर्म पानी में डाल दें। ऐसा करने से केवल ऊपर का हिस्सा काटने से ही पूरा छिलका निकल जाएगा। दही जमाते समय दूध में छोटा सा नारियल का टुकड़ा डाल दें। इससे दही दो तीन दिन तक ताज़ी बनी रहेगी। बेलन को चार पाँच मिनट फ्रिज में रखने के बाद रोटियां बनाएं। इससे आटा बेलन पर नहीं चिपकेगी। सूजी को हलवे के लिए भूनते वक्त इसमें आधा चम्मच बेसन भी मिला दें। इससे हलवे का स्वाद दोगुना हो जाएगा।
आम का अचार बनाते समय इसमें थोड़ा सा गुड़ मिला दें, इससे आम का अचार ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। नारियल को तोड़ने से पहले फ्रीजर में 10-15 मिनट के लिए रख दें, इससे नारियल आसानी से टूट जाएगा। काजू या बादाम के डिब्बों में तीन चार लौंग डालकर रखें, बिल्कुल भी कीड़ा नहीं लगेगा। सब्जियों की पौष्टिकता बनाए रखने के लिए उन्हें धोने के बाद काटें, काटने के बाद न धोएँ। पालक बनाते समय पालक में एक चम्मच चीनी डालने से पालक का हरा रंग बरकरार रहता है।